राची में प्रकृति को समर्पित सर्हूल पर्व आदिवासियों द्वारा बड़े ही धूमधाम से मनाया गया सभी ने विशेश और एक जैसी पोशाक में अपना पारंप्रिक नरत्य किया और दूसरे को सर्हूल पर्व की बधाईयां भी दी प्रकृति को समर्पित सर्हूल पर्व आदिवासियों का प्रमक और सबसिब बड़ाते होर माना जाता है सरूल दो शवदों से बना हुआ है सर और हूल सर का मतलब सरे या सकुआ फूल होता है वहीं हूल का मतलब क्रांति होता है इस तरह सकूव फूलों की क्रांती को सरूल कहा गया है सरूल में साल और सकूव रक्ष की विशिस तोर पर पूजा की जाती है सरूल तोहार प्रकर्टी को समर्पित है इस तोहार की दोरान प्रकर्टी की पूजा की जाती है आदिवास्यों का मानना है कि इस तोहार को मनाई जाने के बाद ही नई फसल का उप्योग शुरू किया जा सकता है मुख्यता यह फूलों का तोहार है पत्जट रितू की कारण इस मौसम में पेड़ों की टहनियों पर नए नए पत्ति एवं फूल खिलते है इस पर में साल के पेड़ों पर खिलने वाला फूलों का विशिश मैत्व है मुख्यता यह परव चार दिनों तक बनाया जाता है जिसकी शुरूआ चैत्र महा के शुक्ल पक्ष की तरतिया से होती है प्रादर दैपर न्यूज के लिए राची से सुनिल पॉद्धर की रिपोर्ट प्रादर न्यूज के लिए भी तरतिया से लिए एक शुक्त बनाया जाता है